Hello friends, स्वागत है आपका हमारे चैनल Mohit Singh Ruhal पे। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम एक लीगल पॉइंट को डिस्कस करने जा रहे हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वो ये है कि अगर एक पर्सन ने दूसरे पर्सन को अगर Cheque दिया तो अब जिस पर्सन को Cheque मिला है क्या उसके Behalf पे कोई दूसरा व्यक्ति केस डाल सकता है या नहीं। ये है पॉइंट। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि कई बार क्या होता है, कई बार जिसको Cheque मिला है उसको कोई फिजिकल इंजरी हो जाती है या फिर कोई और पर्सनल प्रॉब्लम उसकी कि वो कोर्ट में आके गवाही नहीं दे सकता या फिर कोर्ट में आना जाना उसके लिए मुश्किल है या फिर वो कहीं पर बाहर चला गया है। कोई भी जो जेन्युइन रीज़न है, अगर किसी भी रीज़न से अगर वो कोर्ट में नहीं आ पाता तो क्या उसके Behalf पे कोई दूसरा पर्सन Cheque का केस डाल सकता है या नहीं। मेन चीज़ ये है। अब इसमें हमें क्या देखना है कि वो जो पर्सन है वो पर्सन उस लेन देन के बारे में जानता हो। पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि इसके दो अलग अलग स्टेज हैं। कि मान लीजिए अगर तीन पर्सन है, अब तीन पर्सन है, एक राम है, एक श्याम है, एक मोहन है। राम और श्याम का लेना देना हुआ है। राम ने श्याम को 1 लाख रुपए दिए। अब श्याम ने 1 लाख रुपए उतारने के लिए Cheque दिया राम को। अब वो जो Cheque है राम ने लगा दिया और वो जो Cheque bounce हो गया। अब बाउंस होने के बाद राम कहता कि भाई मैं केस में जा नहीं सकता या फिर मेरी कोई पर्सनल डिफ़िकल्टी है या मुझे ये काम है, मैं केस को टाइम टू टाइम परस्यू नहीं कर सकता, मेरे Behalf पे कोई पर्सन चाहिए। अब एक तीसरा पर्सन जो था, राम और श्याम के बीच में जो भी ट्रांजैक्शन हुई है, राम ने पैसे दिए थे श्याम को 1 लाख रुपए, और इस बीच एक पर्सन था मोहन। मोहन ने इस चीज़ को देखा भी है कि भी राम ने श्याम को 1 लाख रुपए दिया और जो श्याम ने बाद में फिर उतारने के लिए 1 लाख रुपए का Cheque भी दिया। अब मोहन को इस चीज़ की पर्सनल नॉलेज है।
कि भाई जो भी ये ट्रांजैक्शन है ये राम और श्याम के बीच हुई है 1 लाख रुपए की, इसके रिगार्डिंग Cheque भी दिया गया था और अब ये जो Cheque है वो बाउंस हो गया है और ये सारी चीज़ें जो है मेरे सामने हुई है। तो अब जो है वो मोहन राम के Behalf पर केस डाल सकता है। जो Cheque लगा है वो अकाउंट में लगा राम के, राम के ही अकाउंट से डिसऑनरिंग मेमो हुआ है, पर अब जो राम है वो अपनी SPA special power attorney वो देता है मोहन को कि आप मेरे Behalf पर केस लड़िए। तो इस सिचुएशन में जो है वो मोहन राम का केस लड़ सकता है और श्याम को इस केस में सज़ा हो सकती है, क्योंकि मोहन उस ट्रांजैक्शन के नॉलेज के बारे में जानता है, उसको पर्सनल फैक्ट्स के बारे में पता है, ट्रांजैक्शन के बारे में पता है, Cheque की डिटेल के बारे में पता है, ये सारी जो चीज़ें हैं। लेकिन अगर दूसरे पहलू से देखें हम इस चीज़ को, अगर अब मोहन को कुछ भी नहीं पता, जो लेना देना हुआ है राम और श्याम के बीच में, मोहन उस टाइम था ही नहीं, उन दोनों ने अपने पर्सनली किया। राम ने 1 लाख रुपए दिए, मोहन उस टाइम भी नहीं था। अब जो श्याम ने 1 लाख का Cheque दिया उस टाइम भी नहीं था मोहन। तो अब मोहन को तो कुछ भी नहीं पता इसके बारे में। तो इस सिचुएशन में जो मोहन है वो केस फाइट नहीं कर सकता। अगर वो करेगा भी तो ये जो कंप्लेंट है वो डिसमिस हो जाएगी, क्योंकि उसको जो पर्सनल फैक्ट्स उस केस के बारे में, उस ट्रांजैक्शन के बारे में नहीं पता है। तो अब हमें क्या समझने की ज़रूरत है ये कि अगर कोई भी एक पर्सन अगर दूसरे पर्सन को Cheque देता है और जिस पर्सन को वो Cheque मिला है उसके Behalf पे कोई पर्सन केस तो लड़ सकता है। सिर्फ कंडीशन क्या है, उसको फैक्ट्स, ट्रांजैक्शन, उसको पर्सनल नॉलेज जो है। और दूसरा, जिस पर्सन के अकाउंट से वो Cheque bounce हुआ है वो अब स्पेशल पावर अटॉर्नी देगा उस पर्सन को, थर्ड पर्सन को, कि भाई आप मेरे Behalf पे ये केस लड़िए। दूसरा क्या था कि अगर उसको पर्सनल नॉलेज फैक्ट्स के बारे में नहीं पता तो वो केस नहीं लड़ सकता। SPA हो जाएगी उसके फेवर में, लेकिन कल को जो Cheque bounce का केस है वो डिसमिस हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नई वीडियो में नए किसी लीगल टॉपिक के साथ। और अगर आपने चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसी ऐसी जो इंटरेस्टिंग लीगल पॉइंट इस चैनल पर डिस्कस होते रहते हैं। तो friends, thank you so much.